आधा, एक-चौथाई और तीन-चौथाई का अर्थ भाग तीन। Meaning of half, one fourth and three fourth, part three. आज हम आधे को आधा यानी चौथाई करने का सही तरीका जानेंगे। वंदना और आयुष्मान क्राफ्ट बना रहे हैं। वंदना के क्राफ्ट के लिए कार्डबोर्ड कम पड़ रहा है। वो आयुष्मान से उसके कार्डबोर्ड का एक-चौथाई हिस्सा मांगती है। देखते हैं क्या आयुष्मान वंदना को एक-चौथाई कार्ड दे पाता है।
ये लो वंदना, मैंने तुम्हारे लिए कार्डबोर्ड काट दिया है।
धन्यवाद आयुष्मान। अरे ये तो छोटा है, इससे तो मेरा क्राफ्ट पूरा नहीं बनेगा।
लेकिन तुमने ही तो कहा था कि तुमको मेरे कार्डबोर्ड का चौथाई हिस्सा चाहिए।
हाँ, मुझे तुम्हारे कार्डबोर्ड का चौथाई हिस्सा ही चाहिए, लेकिन ये उससे छोटा लग रहा है।
नहीं, छोटा नहीं है, चौथाई ही है।
चौथाई का मतलब है आधे का आधा। क्या तुमको पूरा विश्वास है कि तुमने आधे का आधा किया है?
हाँ वंदना, चाहो तो तुम खुद देख लो।
अरे ये तो चौथाई हिस्सा नहीं है, ये तो उससे छोटा है। तुमने इसको किस तरह से चौथाई किया आयुष्मान?
देखो, चौथाई का मतलब होता है आधे का आधा। तो मैंने पहले इस कार्डबोर्ड के सभी किनारों को नापा। सभी किनारे 32 सेंटीमीटर के हैं। फिर मैंने ऊपरी और दाएं किनारे के आधे पर यानी 16 सेंटीमीटर पर निशान लगाया। उसके बाद आधे के आधे 8 सेंटीमीटर पर निशान लगाया। इस तरह मुझे पता चल गया कि चौथाई कार्डबोर्ड के दोनों किनारों का माप 8 सेंटीमीटर होगा। तो मैंने 8 सेंटीमीटर लंबाई और चौड़ाई का कार्डबोर्ड का टुकड़ा काटकर तुमको दे दिया।
लेकिन ये गलत है आयुष्मान।
आधे का आधा ही तो है, तो गलत कैसे हुआ?
देखो, किसी आकृति के चार बराबर हिस्सों में बांटने पर जो हिस्से मिलते हैं, उनमें से एक हिस्से को उस वस्तु का चौथाई कहा जाता है।
हाँ।
तो इसका मतलब ये हुआ कि चार चौथाई हिस्सों को अगर हम वस्तु के ऊपर रखें तो वस्तु पूरी तरह ढक जानी चाहिए।
हाँ।
अब देखो, अगर तुम्हारे किए हुए हिस्से के बराबर के चार टुकड़ों को हम इस कार्डबोर्ड पर रखेंगे तो ये पूरा नहीं ढकेगा।
अरे हाँ, ये तो पूरी तरह नहीं ढक पाया।
इसका मतलब ये हिस्सा इस पूरे कार्डबोर्ड का एक चौथाई नहीं है।
तुमने सिर्फ़ किनारों को आधे का आधा करने पर ध्यान दिया, जबकि हमको पूरी आकृति को आधे का आधा करना पड़ता है। मतलब ये कि पहले इस पूरे कार्डबोर्ड को आधा कर लेते हैं। इसके लिए ऊपरी और निचले किनारे के आधे पर निशान लगाते हैं और इन निशानों को मिलाते हुए एक रेखा खींच लेते हैं। अब ये दो हिस्से इस कार्डबोर्ड के आधे-आधे हिस्से हुए। अब इनमें से एक आधे हिस्से को भी इसी तरह आधा-आधा बांटेंगे।
अच्छा, अब समझा कि मुझसे कहाँ पर गलती हुई है। अब इस आधे हिस्से को मैं आधा करता हूँ। इसके लिए मैं इसके दाएँ और बाएँ किनारे के आधे पर निशान लगाकर एक रेखा खींच दूँगा। इससे ये हिस्सा भी दो आधे-आधे हिस्सों में बट जाएगा।
इसका मतलब इस कार्डबोर्ड के चौथाई हिस्से के सभी किनारे 16 सेंटीमीटर के होंगे।
जबकि मैंने जो कार्डबोर्ड काटा है, उसके सभी किनारे आठ सेंटीमीटर के हैं।
अब देखो, अगर हम इस 16 सेंटीमीटर किनारे वाले हिस्से के बराबर के चार हिस्सों से इस कार्डबोर्ड को ढकेंगे तो यह पूरी तरह ढक जाएगा। इसका मतलब यह हिस्सा इस कार्डबोर्ड का एक चौथाई है।
अब अच्छे से समझ गया।
आज हमने सीखा किसी आकृति को चार बराबर हिस्से में बांटने का सही तरीका क्या है। और यदि किसी आकृति के एक हिस्से के चार बराबर टुकड़ों से आकृति पूरी तरह से ढक जाती है तो वह हिस्सा उस पूरी आकृति का एक चौथाई हिस्सा होता है।